2000 के नोट चलन से बाहर हो जाएँगे। आरबीआई ने फैसला किया है कि 2000 के नोट 30 सितंबर तक बदले जा सकते हैं। इसको लेकर लोगों की तमाम अलग अलग तरह की जो प्रतिक्रियाएँ हैं वो आ रही हैं। इस पर समाजवादी पार्टी के नेता क्या सोचते हैं, यही हम बात कर लेते हैं कद्दावर नेता और विधायक शाहिद मंजूर साहब से। आ, शाहिद मंजूर साहब, 2000 के नोट कह दिया गया है, बदल लीजिए, 30 के बाद नहीं चलेंगे।
अच्छा, बंद करने की क्या आवश्यकता थी? और एक हज़ार पाँच सौ और एक हज़ार नोट की जगह दो हज़ार का बनाने की क्या आवश्यकता थी? और जो भी काम किया जाए वो राजनीतिक लोग एक्सपर्ट नहीं होते हैं, हर फील्ड के कुछ ना कुछ माहिर हैं। जब रघुनाथ राजन ने मना किया था तो क्यों करी थी नोटबंदी? और उन्होंने कहा था कि इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, इकोनॉमी डूब जाएगी। और याद करो उनका मनमोहन सिंह जी का, उन्होंने कहा कि तीन साल के बाद इसकी नोटबंदी के जो रिजल्ट हैं वो सामने आएंगे। आज मार्केट में फिलो जो है वो बंद है, कारोबार चौपट है। और अगर नोटबंदी करने से आतंकवाद का समाप्ति हो, नोटबंदी करने से जो करप्शन है वो घटता हो, तो ना करप्शन घटा है और ना ही नोटबंदी होने के बाद में रोज़ाना आप देखिए कि जहाँ किसी बड़े नेता को देखो, भाजपा के नेता को देखो, कहीं 200 करोड़, कहीं 300 करोड़, कहीं 500 करोड़ एक एक घर से निकल रहे हैं। तो क्या नतीजा हुआ इस नोटबंदी करने से? अब ये प्रैक्टिकल है, करते रहते हैं माननीय प्रधानमंत्री जी, समय समय पर करते रहते हैं। जब मौका आता है जवाबदेही का, तभी कोई वो शगुफा छोड़ देते हैं। अब ये नोटबंदी का आ गया, ये 2000 का नोट बंद कर दिया। तो ये फार्मूले हैं उनके, पता नहीं उनकी मन में क्या है, इसको लेके क्या मैसेज देना चाहते हैं, ये तो एक दो दिन में पता चलेगा। चुनाव का साल है, कोई बड़ा मैसेज देना चाहते होंगे, जिंदा रोटी रोजी रोजगार तो नहीं दे सकते। यही फार्मूले रोजाना आते रहते हैं सामने कि अब नोटबंदी हो गई, अब नोटबंदी बंद हो गई, अब पुलवामा हो गया, पुलवामा का भेद खुल गया, अब सैनिक शहीद हो गए, अब सतपाल जी ने ये बात कह दी। और जो लोकतंत्र का चौथा खंबा है, वो चौथा खंबा तो भाई अब खंबा ना रह के वो तो एक प्रचार का माध्यम हो गया। सारे चैनल जो हैं वो उन्हीं के मित्रों के हैं, मैक्सिमम चैनल जो है वो अडानी के हैं, तो वही दिखाया जाएगा जो वो कहेंगे।
अच्छा, वैसे क्या लग रहा है, क्या असर पड़ेगा?
ये तो उनसे ही पूछो, हमारे हिसाब से तो हम तो उनमें से है नहीं नोटबंदी और इसका हम पे फर्क पड़ता हो या तो मिनिमम में मैक्सिमम सोचने वाले लोग हैं। जनता चुनाव लड़ती है, जनता चुनाव लड़ाती है, वही चंदा देती है, वही चुनाव लड़ती है, वही लड़ाती है। हमें तो आवश्यकता कभी पड़ती नहीं। इसलिए उनसे पूछो जिन्होंने जमाखोरी कर रहे हैं, या उनसे पूछो जो यहाँ कॉलोनाइजरी कर रहे हैं राजनीति में रहते हुए, उनसे बात करो, हमसे क्या बात करें, हम पे क्या फ़र्क पड़ रहा। वो 500 का बंद कर दें, वो 100 का भी बंद कर दें, यहाँ क्या ज़रूरत पड़ रही है। किसान के घर में पैदा हुए, इतना तो पैदा हो ही जा जो रोटी पानी एक साल में खा ले।
लोकसभा चुनाव नजदीक है, आपको लगता है मुद्दा बने?
मेरे ख्याल से तो मुद्दा आज की तारीख में बेरोजगारी है, करप्शन है, और जो इन्होंने वादे किए हैं उन वादों का ना पूरा होने वाला है। कोई भी वादा ऐसा नहीं है जो पिछले 9 साल में इन्होंने पूरा किया हो। ना पेट्रोल के दाम घटे हैं, ना गैस के दाम घटे हैं, ना करप्शन खत्म हुआ है, ना काला धन आया है, ना 15 लाख मिले हैं। कोई काम ऐसा हो जो इन्होंने कहा हो, ना शिक्षा एक समान हुई है। ये तो सारे इन्हीं के नाते थे, इनके मैनिफेस्टो में सबको शिक्षा एक समान, कहाँ हो गई शिक्षा एक समान? तो अब ये जवाब देने का वक्त आ रहा है 2009 में और 2024 में आ रहा है, और अभी उसका जो ट्रायल जो है वो आ चुका है, अभी कर्नाटका में हुआ है, और कर्नाटका से हट के अभी राजस्थान बाकी है, मध्य प्रदेश बाकी। चुनाव से पहले पहले 2-3 जगह और चुनाव होने, जिसमें जो कर्नाटक में हुआ वही वहीं भी रिपीट होगा।
लेकिन 2000 का नोट जैसे आरबीआई ने कहा है कि 30 सितंबर तक वापस कर लीजिए, इसका भी असर दिखेगा।
मुझे लगता है जो इनके लोग हैं, जो इनके अपने चाहने वाले हैं, उम्मीद है इनको जहाँ पे जिन जिन लोगों के पास माल होगा, 2000 के नोट होंगे, तो इस पीरियड में वो बदल लेंगे। पहले भी बदल लिए थे, फिर बदल लेंगे। और एक बात और भी है, वो भी मैं कहना चाह रहा हूँ कि अब तक कितने नोट पिछली नोटबंदी के बाद आरबीआई में जमा हुए, आज तक उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। कितनी फर्जी करेंसी पकड़ी गई, उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। कितने नोट नए बने आज तक, उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। और जब भी कोई इकोनॉमिस्ट बात करने की कोशिश करता तो उसको हटा दिया जाता। कई गवर्नर जो हैं आरबीआई के, वो जब से ये आए हैं इन्होंने बदले, इनके मिजाज की बात करो तो ठीक, ना करो तो हट जाएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए, समाजवादी पार्टी के विधायक है शाहिद मंजूर साहब, सीधा कह रहे हैं कि नोट कोई भी बंद कर दे कोई फर्क नहीं पड़ता, किसान के बेटे हैं, आ, इतना तो कहीं ना कहीं आ, खाने लायक आ ही जाता है। और दूसरा इनका ये कहना है कि जब पिछली बार नोट बंद किए गए थे 500 के, 1000 के, तो उनका कहना है कि उसका रिकॉर्ड भी अब तक सार्वजनिक नहीं किया गया। क्या इन नोटों को लाने की ज़रूरत थी और क्या इनको बंद करने की ज़रूरत थी, ये उन्हीं लोगों से पूछे जो इस तरीका के कह रहे हैं। कहीं ना कहीं उनका मिजाज थोड़ा तल्ख नजर आ रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र सिंह के साथ सनुज शर्मा, ABP Ganga, मेरठ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।